चीर परिजित अनुहार लोकप्रिय प्रस्तोता इंड्र लोहनी को जन्म जापा लखनपूर आथ रंगपूर मा बिक्रम संबत दुई हजार पचीस बैसाख पाँच गते बुधबार का दिन भैकुथियू। पिता शारदा प्रसाद रब्माता हरी माया लोहनी का पाच संतान मत्धे इंड्र दोस्र हुन। इंड्र को बिवा बिक्रम संबत दुई हजार चपन्न बैसाख एगार गते सुस्मा दुवेदी संग भैकुथियू। उनी हरुका दोई छोरी हरु साम्राग्गी रव सुभांगी छन। जो हाल आमा सुस्मा का साथ मध्य बाने स्वर काठ्मांडों मा बस्ते आएगा छन। घर परिवार मा बाबुराम भने रव बोलाईने इंड्र बाल्लेकाल देखिने हक्की सभाब का थिये। कसई बाट हेपियर उनी पतक कई बस्तन सक्दैन थिये। मिरन्सार र उदार सभाब का धनी इंड्र जती चन्चले र चक्चके थिये तियो भन्दा बड़ी उनको उदार सभाब थियो। पछन पाथन मा अउशत भायपनी उनी पड़ाय मा कहिलेई असफल भायनन। तराईको सरकारी विद्याले बाट प्रवेश्ची का परिक्षा उत्तिर्ण करेर उनी 2041 साल मा काठमांड उछेरे का थिये। उनको सभात र रूची ले नई उनले कानून 200 रोजे को हुनू पर्छा। नेपाल लौ कैमपस बाट उनले 2046 साल मा इस्तना तक गरे पची LLM अध्यन का लागी उनी भारत को बेंगलोर गए। नेशनल कॉलेज बेंगलोर बाट 2022 साल मा कानून को इस्तना तकोत्तर भैर उनी नेपाल फर्किये का थिये। इंड्र लोहनीको बेगले ब्यक्तित्तो निर्माणमा अउपचारिक भन्दा अनउपचारिक शिक्षाको महत्वपूर्ण योगदान रहेको अनुमान करना सकीन्छ। उनी परम हम्षय योगा नंदका भक्त थिये रस्षनातन धर्मका अनुयाई भनी। गुरु को ध्यान, रामदेव को योग तथा विविन्न धर्मक्रंथ उनले पतक पतक छिचोले का थिये। बाइबल, कुरान तथा वेद उनलाई कंठक राय थियो। गीतामा उनको विशेश तखल थियो। यस बाहेक दर्शन सास्त्रको अध्यनमा गहिरो रूची उनी राखनी गर्द थे। बिफिन्न दर्शनिक योगी सन्यासी हरुलाई भेटने उनी हरुशंग चलफल रत्तरक गर्नार उनी रूचाओंद थे। कानून मा प्रमाणपत्र तह उत्यर्ण गरे देखिने लौफर्म संचालन गरे का इंद्र जीवन को अंतिम क्षण सम्मनै एक प्रत्यस्थित्र चर्चित अधिवक्ता को रूप मा कारे रत्थिये। उनले तेसे बेला देखी नेपाल टेलेविजन मा अयन कानून नामक कारेक्रम पनी संचालन गर्न थाले का थिये। अयन कानून पछी उनले नेपाल टेलेविजन माई मुलुक को सम्मसामेक राजनिती मा आधारित बहस नामक कारेक्रम संचालन गर्दे आयका थिये। दर्श्पेन नमस्ते प्रस्तुत कारेक्रम हामी यहांले हार देख स्वागत अभिबादन गर्न चान फाँन। याँ लठाईचे दर्श्विजन माँ आफनो कारेक्रम बड़ी सेंसर होना थाले पची तथा सरकार को हित अनुकूल को कारेक्रम मात्र गरना तेलेविजन बेवस्थापन को दबाब उनले ना माने पची उनी नेपाल तेलेविजन बात निसकासी भय का थिये तेती नहीं बेला नेपाल तेलेविजन का कानुनी सल्लाकार समेत रहेका इंद्र ले त्यस्पची उक्तपदपनी त्यागी का थिये नेपाल टेलेविजन छोड़े लगत्ये, कान्थिपूर टेलेविजन मा कान्थिपूर बहस सेर्षक मा इंद्रले कारेकरम गर्ण थाले कांतिपूर बहस ये होस कांतिपूर टेलिविजन आईसा के पची उनको चर्चामा थप आयाम थपियो उनी जंचन लोक कप्रिय हुन धाले कांतिपूर टेलिविजन आईसा के पची उनको भी उनको चुपश ये। कारेक्रम संचालन गर्दा उनी नेता हरुष्चंगा निक्कै खरो रूप मा प्रस्तूत हों थे रह यही खरो पन उनको फरक पहिचान पनी बनना गएको थियो कारान करान नेतो हमारें इत्रों मांचे मारें और गुझा जवप के विडिविनी आत लागाना वंडर भाडि ने खरो कारेस खौन हो नेक्षान मांचे को प्रह ब्यगना कौने प्रजंण के पहले तूंधर और अवेग दिवाले ने वस्ति अचाल कंपणाू मांचे मांचे क प्राइ थाबाईछे के गोँछा कि नेपाली नेतारू मावाधिकागो लागी भारतका काठिये वन्नीकुद थाबाईछे के गोँछा तई पनी नेतारू अनिक बहाना गर्शन आमी क्वस्ता के समस्कार को सुरुआप गर्दी हो अधर्बाफडे तपाइ लाइ के मांचा बंदायखेरी आफनो अधिकार फिर्टागरनको लागी कुरागरना आओ बन्ना, कॉल बहुँ वने, तपाय दर्भा जाननोंचे की मुनना? जाननो. का सुन्?? सखलता पांटा को लागी, तपायले तपण को पातिले, जनता को जन आशो जन ताकू जन रगत बगायको रगत जन ताकू जन ताकू घ्यान, जन दाला दियहको यातना और को पल्ला मा राहता कुछ औछ बारी पांटा इतियास मन कुने पने महान राश्ट्र महन बलीदान को विचभात नी बने गो छोन बलीदान न गरीक no राष्ट्र को विकास और त्यों देश का जनता को महानता दुनियामा इस्तावित पने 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 विकास पने उन्हें यह द्रिश्टी कोणले मो उपलवदी को पाटो ने मुख्य दान्चु शेनालाई सर्खार को अधिनमा इजो वंदा बड़ी निया आम जनता को मनमा ने नेपाली राजनिती को भित्री कुरा ने ताहरुबात निकाले रेच्छारने इंद्र को विशेश्ता थियो गिर्जाब आवु सही गर्णुबू, मादव नेपाल सही गर्णुबू, आठीबूते समयधारी माँ, बली पल्टी देखी केवो, एती समखे गिर्जाब आवुको समसद्ये दलनी मता पुरेई विरुध माँ पस्ता पासे। नेपाल तेली विजन संगा आबद रहता देखी नई, नेपाल मा बाडी पहिरोको मोसम मा हुने ख्षती रपीडी धरुको अवस्ता बुझन, तथा उनी हरुको उद्दार का लागी, उनी हिडी हाल थे। रसमें, आली हमें यो 9 मैन स्थाना मा शों, इंडिया रे नेपाल को बिछमा, यो जुन अगाडी को भाग सा, एता पाटी है ता पाटी है यो इनदिया हो, ते नेपाल हो, आली हमें जां गाख्या अचाँ, यहाला 10 बजी यहाला बशी ब़नछा, अब उन्ठा के यहाला व दुएहजार चौन्सथी साल मा कोशी मा आयको बाडी मा अलपत्र परेका लिडी धरुको उद्धार कार्य मा उनको प्रत्यक्छ सम्लंग नताले पनी यो कुरा को पुष्टी करता छा अब हामरो मिशन अरको ठाओं को खोजी मा छा जहां बाडी ले विस्तापित व्यक्ती हामिलाई थेला पर देशा हामिले इब्रिदालाई यहां बेटाओं देशा इब्रिदाको इस्तिती स्वाथ से नहीं दया नियाच इब्रिदाका आखाले नहीं इनको सम्पून प्यादान आई इस पस्ट बोली देच